हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। आज है 21 मार्च। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 21 मार्च 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस के बारे में। वीडियो स्टार्ट करूं उससे पहले कल का क्विकली रिवीजन करवाऊंगा। मयूरभंज और लद्दाख ये दो क्षेत्र हैं जिनको टाइम मैगजीन ने दुनिया के सर्वोत्तम स्थान की सूची में लिस्टेड किया है 2023 में। केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने अभी हाल ही में कर्नाटक में सागर परिक्रमा का चौथा चरण का उद्घाटन किया। महेंद्र सिंह धोनी वाईकॉम 18 के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए और प्राकृतिक खेती पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन मणिपुर में आयोजित किया गया। वहीं अभी स्नैक्स इन द गंगा नाम की एक पुस्तक लिखी गई है राजीव मल्होत्रा और श्रीमती विजया विश्वनाथन जी के द्वारा। हाल ही में इस्पात मंत्रालय ने पीएलआई योजना के तहत 27 कंपनियों का चयन किया और इनके साथ समझौता किया है। पीएलआई स्कीम के बारे में जानना हो तो कल की वीडियो जरूर देखें। ऐसे ही कल की वीडियो में पीएम मित्र योजना के बारे में बताया गया था। इस योजना के तहत अभी सात राज्यों में मेगा टेक्सटाइल पार्क स्थापित करने की घोषणा हुई है। यूक्रेन को लड़ाकू विमान उपलब्ध कराने वाला पहला नाटो का देश बन गया है पोलैंड। सोया रोबोटिक्स ने अभी हाल ही में डीआरडीओ डीआरडीओ के आर एन डी डिपार्टमेंट और डिबेल इसके साथ मिलकर के एक क्वाड्रप्ट रोबोट और एक्सोस्केलेटन का अनावरण किया है। दीपक बागला ये इन्वेस्ट इंडिया कंपनी के एमडी और सीईओ पद से इस्तीफा दे दिए हैं। ये टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चन थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया क्विकली रिवीजन। अब आज की करंट अफेयर। पहला क्वेश्चन, हाल ही में 20 मार्च को कौन सा दिवस मनाया गया? तो देखो 20 मार्च को मनाया गया दो दिवस, अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस और विश्व ओरल हेल्थ दिवस। ये दो क्वेश्चंस एक ही में है, तो जब भी ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जब एक दिन में दो या दो से अधिक दिवस मनाए जाते हैं उनको मैं एक ही में मर्ज किया करता हूं, तो आप लोग उसको अलग अलग भी कंसीडर कर सकते हो, ठीक है, लेकिन मैं आपको दोनों को एक ही में बताऊंगा। चलिए, तो 20 मार्च को ये दोनों दिवस मनाया गया, एक एक करके जानते हैं। सबसे पहले इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस, तो खुश रहा करो यार, खुशहाली के लिए ये दिवस मनाया जाता है, ठीक है। और भारत का स्थान तो बहुत पीछे भी है। वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स भी इसी दिन जारी किया जाता है। इस बार की जो थीम रखी गई थी वो है be mindful, be grateful, be kind. संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा 2011 में इसकी बातचीत करना शुरू हुआ और 2012 में थोड़ा सा और इसमें डेवलपमेंट हुई, लेकिन शुरुआत या कहें पहली बार मनाए जाने की घोषणा 2013 से हुई। भारत अभी जो लेटेस्ट रैंकिंग जारी की गई है इसमें 126वें नंबर पर है। अभी इस रैंकिंग के बारे में भी हम लोग बात करेंगे, डिटेल में चर्चा करेंगे आगे आने वाले क्वेश्चंस में। सबसे पहले अगले दिवस को जान लेते हैं। तो अगला दिवस है वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे, यानी कि 20 मार्च, इसी दिन मनाया जाता है। ये भी ओरल हेल्थ के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए। ओरल हेल्थ बोले तो मौखिक एक स्वास्थ्य, ठीक है। मौखिक स्वास्थ्य कैसे होगा? मौखिक स्वास्थ्य आपके मुंह के स्वस्थ रहने से होगा। आपके मुंह में क्या होता है? दांत होता है, जीभ होती है, तो दांत ही ज्यादा बीमार होता है। लेकिन तो दांत जैसे जब उसमें कैविटी आ गई या फिर सड़न आ गई या कुछ भी हो गया, उनसी समस्याओं से बचने और उसको कैसे स्वस्थ रखना है, इसके लिए ये दिवस मनाया जाता है, ठीक है। वर्ल्ड डेंटल फेडरेशन के द्वारा ये मनाया जाता है और प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। इस बार की थीम रखी गई है be proud of your face.
अगला, ये मार्च महीने का इंपॉर्टेंट दिवस कल हमने किया था रिवीजन, तो आज हम लोग बढ़ेंगे आगे। आगे देखते हैं, हाल ही में सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स का खिताब किसने जीता? तो सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स 2023 का खिताब जीत लिया है दोस्तों किसने? इस बार इसे जीता है सर्जियो पेरेज ने। देखो अभी पिछला वाला जीता था मैक्स वर्स्टेपन ने। 2023 का ये जो सऊदी अरब वाला संस्करण हुआ इसको सर्जियो पेरेज ने जीता। हालांकि सर्जियो पेरेज भी रेडबुल के हैं और मैक्स वर्स्टेपन भी रेडबुल के हैं। मैक्स वर्स्टेपन पिछले सीजन में दोस्तों धुआंधार प्रदर्शन किए थे, पिछले सीजन में सबसे ज्यादा रेस जीते थे मैक्स वर्स्टेपन, वो हैं नीदरलैंड के खिलाड़ी, लेकिन सर्जियो पेरेज हैं ये मैक्सिको के खिलाड़ी, मैक्सिको के। अच्छा, कुछ लोग को कंफ्यूजन होगी ये सर किस खेल की बात कर रहे हैं, ये बात हो रही है फार्मूला वन रेस की। फार्मूला वन रेसिंग कार जो होती है उसको ये लोग चलाते हैं, तो रेडबुल कंपनी है जिसके ये ड्राइवर हैं। ऐसे ही होता है, आप बहुत सारी कंपनियां सुनते हो, रेडबुल हो गया या फिर मर्सिडीज हो गया जिसके लुइस हैमिल्टन है, सबसे ज्यादा रेस उन्होंने जीता हुआ है आज तक के इतिहास में, सौ से ज्यादा रेसेज उन्होंने जीत ली हैं। तो यहाँ पर फिलहाल सर्जियो पेरेज के बारे में आपने जान ही लिया है, 2023 का ये ग्रैंड प्रिक्स था, ठीक है। लगभग 22 से 23 टूर्नामेंट होते हैं पूरे साल भर में, 22 से 23 रेस होती हैं और उसमें जो सबसे ज्यादा जीतता है उसे सीजन का विनर कहा जाता है। अगला है, हाल ही में पद्मा लक्ष्मी किस राज्य की पहली ट्रांसजेंडर वकील बनी है? तो पद्मा लक्ष्मी दोस्तों ये केरल की बन गई है पहली ट्रांसजेंडर वकील, केरल स्टेट की। देखो पद्मा लक्ष्मी जो है यहाँ पर आपको दिख रही है इमेज में, ये पहली ट्रांसजेंडर बन गई है वकील, लॉयर, ठीक है, केरल में। ध्यान रखिएगा ये देश की पहली नहीं बनी है, अभी मैं देश वाला भी आपको बताता हूँ। तो इनको केरल के स्टेट बार काउंसिल में चुना गया है ट्रांसजेंडर वकील के रूप में, ठीक है। अब कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट जिनको आपको ध्यान रखना जरूरी है, ये आपके लिए रिवीजन पॉइंट समझ लो। तो देश की पहली महिला ट्रांसजेंडर वकील पूछा जाएगा तो आप सत्यश्री शर्मिला बताएंगे। 2018 में ये बनी थी, ये तमिलनाडु स्टेट से आती है। और केरल की कौन बनी? पद्मा लक्ष्मी। दो चीज क्लियर। देश की अगर पहली ट्रांसजेंडर जज के बारे में पूछा जाए, न्यायाधीश, तो आप बताएंगे जोयिता मंडल। वैसे आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो देश की पहली महिला सीजेआई यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन बनने वाली हैं। अगला, भारत की पहली ट्रांसजेंडर सब इंस्पेक्टर ये बनी थी प्रीतिका यसिनी। और केरल की पहली ट्रांसजेंडर डॉक्टर बनी थी जीनू, जिन्होंने अपना जेंडर चेंज करा करके प्रिया बन गई थी वो, ठीक है, वो पहले मेल थी फिर फीमेल बन गई। तो ये कुछ चीजें हैं। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में जारी वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में भारत किस स्थान पर है? तो 2023 की जो वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स आई है इसमें भारत आ गया है 126वें स्थान पर। अभी हाल ही में इसे जारी किया गया है इंटरनेशनल हैप्पीनेस दिवस के अवसर पर। यहाँ पर आप टॉप टेन रैंक वाली लिस्ट देख पाएंगे कंट्रीज की। फिनलैंड हमेशा ये फन वाला, फन वाला लैंड मैंने आपको बताया था ना, फनलैंड, फनलैंड करके याद रखोगे, हमेशा हैप्पीनेस इंडेक्स में ये टॉप पर रहता है।
डेनमार्क ये सेकंड पर है, थर्ड पर है स्विट्जरलैंड, आइसलैंड है फोर्थ पर, उसके बाद ऐसे नॉर्वे, स्वीडन, लग्जमबर्ग वगैरह करते आओगे तो ऑस्ट्रिया है दसवें स्थान पर, ठीक है। मैक्सिमम आपको यहाँ पर यूरोपियन कंट्रीज दिखेंगी। अच्छा, मैक्सिमम क्या, ऑलमोस्ट सभी हैं, हाँ ऑलमोस्ट सभी हैं, ठीक है। न्यूजीलैंड हटा दो, बाकी तो सभी यूरोपियन कंट्रीज ही आपको दिख रही हैं। भारत की अगर बात करें तो 126वें स्थान पर भारत है, अफगानिस्तान एक स्थान पर सबसे लास्ट में है इस लिस्ट में, वैश्विक खुशहाली रैंकिंग में सूचकांक में। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में धूम्रपान कानूनों के लिए किस राज्य को स्वास्थ्य शहरों के लिए साझेदारी का पुरस्कार मिला? तो ये मिला है पुरस्कार कर्नाटक को। धूम्रपान रोकने के लिए, धूम्रपान पर कानून बनाने के लिए इन्हें ये अवार्ड मिला है और ये अवार्ड हेल्दी सिटी के लिए मिला है, कहा जाता है हेल्दी सिटी अवार्ड, ठीक है। तो healthy city award for smoking laws ये मिला है किसे? बेंगलुरु शहर को, कर्नाटक का जो की है। इसके तहत इसको डेढ़ लाख डॉलर मिले हैं। डेढ़ लाख डॉलर बहुत बड़ा अमाउंट होता है। और फिलहाल ये एक रिपोर्ट बताया गया कि 2017 में जहां पर 18.2 प्रतिशत का यहां पर सार्वजनिक स्थान पर धूम्रपान रेट था, वो घट करके 2021 में 13.3 परसेंट तक हो गया है, जो कि एक सराहनीय कार्य रहा है। वैसे धूम्रपान निषेध दिवस कब मनाया जाता है? मार्च महीने के सेकेंड वेडनेसडे को, ठीक है, सेकेंड वेडनेसडे को मनाया जाता है। और अगर आपसे पूछा जाए विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है, तो आप बताएंगे 31 मई को। नोट डाउन कर लेना, दोनों डेट इंपॉर्टेंट है। आगे कर्नाटक की बात करेंगे। कर्नाटक की बात तो अभी दो दिन से लगातार ही हो रही है, इसलिए हम लोग आगे बढ़ जाते हैं आज, ठीक है। अगला, अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ की घोषणा के अनुसार SAFF चैंपियनशिप 2023 की मेजबानी कौन करेगा? तो इसकी मेजबानी एक बार फिर से भारत करने जा रहा है। भारत चौथी बार मेजबानी करने जा रहा है, फोर्थ टाइम्स होगा भारत जब मेजबानी करेगा SAFF चैंपियनशिप का। तो 2023 में भारत में होगा। और एक और इसमें जोड़ लो, जैसे कि मैंने आपको रिवीजन कई बार करवाया हुआ है कि इस बार तो हॉकी विश्व कप का सक्सेसफुली आयोजन भारत ने कराया ही 2023 में, क्रिकेट का वर्ल्ड कप भी भारत ही आयोजित करेगा। और अब इसमें भी इस पे जोड़ लो SAFF, इसका भी आयोजन ये कराएगा भारत, ठीक है। और समिट में अगर बात करें तो जी ट्वेंटी की मेजबानी भारत कर रहा है, SCO समिट की भारत मेजबानी कर रहा है। इसके अलावा रायसीना डायलॉग तो भारत में ही होता है वैसे, ठीक है। और इसके अलावा और भी जो भी चीजें होती हैं, जैसे ब्लाइंड क्रिकेट विश्व कप हुआ, इसको भी भारत ने ही आयोजित किया। तो ये सब चीजें आप याद रखोगे तो इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि भारत में जब मेजबानी होती है तो क्वेश्चंस बनते हैं। फिलहाल यहाँ पर सैफ चैंपियनशिप की बात करेंगे हम लोग। सैफ चैंपियनशिप जो है ये फुटबॉल का एक टूर्नामेंट होता है, तो ये 21 जून से 3 जुलाई के बीच में आयोजित होगा। भारत मेजबानी इसकी करेगा, बेंगलुरु में ये आयोजित होगा, कर्नाटक में।
भारत पिछली वाली संस्करण की जो मेजबानी किया था वो 2015 में किया था तिरुवनंतपुरम में। अच्छा, अभी सैफ चैंपियनशिप की बात करें तो अभी अंडर 17 का सैफ चैंपियनशिप हुआ था, इसको भारत ने ही जीता था। भारत ने नेपाल को हरा करके जीता था। और अगर महिलाओं में अगर बात करें तो महिला में जो सैफ का चैंपियनशिप हुआ था उसको बांग्लादेश की टीम ने जीता था। किसकी टीम ने? बांग्लादेश की टीम ने जीता था, ये आप याद रखेंगे। बांग्लादेश ने भी नेपाल को ही हरा करके जीता था। भारत ने अंडर 20 में भी सैफ 20 चैंपियनशिप जीती है। अंडर 17, अंडर 20 ये भी भारत ने ही जीता है और अंडर 18 भी महिला वाला भारत ने जीता है। ऑलमोस्ट भारत जीतता रहता है इसमें। अगला, हाल ही में पड़ोसी देश नेपाल के तीसरे राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति कौन बने हैं? तो पड़ोसी देश नेपाल के तीसरे उपराष्ट्रपति बन गए हैं दोस्तों कौन? राम सहाय प्रसाद यादव, ये बन गए हैं नेपाल के नए वाइस प्रेसिडेंट। अभी नेपाल में नए राष्ट्रपति बने हैं, आपने देखा कुछ दिन पहले ही उन्होंने शपथ ली और अब नए उपराष्ट्रपति आ गए हैं। ठीक है, तो चलो फिर से एक बार करते हैं रिवीजन। नेपाल के प्रधानमंत्री कौन है? पुष्प कुमार दहल। नेपाल के राष्ट्रपति कौन है? रामचंद्र पौडेल। कौन है? रामचंद्र पौडेल, नाम लिख दे रहा हूं। और ये पुष्प कुमार दहल, पुष्प कुमार दहल। ठीक है, तो ये दहल जी क्या है? पीएम है और ये हैं राष्ट्रपति। ठीक है, दोनों का नाम याद रखना है। और राम सहाय प्रसाद यादव जो है ये वाइस प्रेसिडेंट हैं। क्लियर है। नेपाल के ये पहले, इससे पहले वन और पर्यावरण मंत्री थे और इन्होंने अभी जनता समाजवादी पार्टी के एक नेता के रूप में ये चुनाव जीत गए हैं। बारह टू निर्वाचन क्षेत्र इनका रहा है। नेपाल चूंकि अपना पड़ोसी देश है तो इसके बारे में जानकारी रखना जरूरी है। अच्छा, आगे आपको बढ़ने से पहले बताना चाहूंगा, अपनी जो ई बुक्स आती हैं, कई बार लोग इसके बारे में जानकारी चाहते हैं और व्हाट्सएप पर पूछते हैं। देखो, जो ये राफेल जेट है ये स्टैटिक के लिए है, यानी आपका पूरा जो भी स्टैटिक का पोर्शन होता है ना उसको कवर करेगा। ब्रह्मोस जो है ये जनवरी से लेकर के, जनवरी 2022 से लेकर के दिसंबर 2022 तक का कंप्लीट कवरेज है। एक भी क्वेश्चन अगर ये 2022 से क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपका छूटेगा नहीं, ये मेरी तरफ से गारंटी है। और अगर आप किसी मंथ की ई बुक लेना चाहते हो तो हर एक मंथ की मंथली ई बुक आती है, जैसे फरवरी मंथ की हुई, जनवरी हुई वगैरह वगैरह। तो ये मंथली ई बुक, अच्छा हमारी जो भी ई बुक है ये सभी दोनों लैंग्वेज में आपको मिल जाएंगी। इंग्लिश में लेना चाहो तो इंग्लिश में, हिंदी में लेना चाहो तो हिंदी में ले सकते हो। इन सब के लिए हम लोगों ने व्हाट्सएप नंबर भी जारी किया है और MJT App पर भी आप सिंपली जा करके चूज करके जो भी लेना होगा उसे ले सकते हो। और बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में है। अगर आप इसको एक बार रीड करोगे ना तो आपको समझ में आएगा कंटेंट का लेवल क्या है। आपको प्रैक्टिस सेट भी दिया जाता है एंड में, जिससे आप प्रैक्टिस भी अच्छे तरीके से कर सको और टॉपिक बाय टॉपिक हर एक चीज रहता है वेल डिजाइन। अगला, हाल ही में मिली जानकारी के अनुसार चेन्नई के प्रतिष्ठित संगीत कलानिधि पुरस्कार 2023 के लिए किसे चुना गया? तो अभी बॉम्बे जयश्री को चुना गया है चेन्नई के प्रतिष्ठित संगीत कलानिधि पुरस्कार से 2023 के लिए। यहाँ पर आप आर्टिकल्स देख पाओगे, Bombay Jayashri chosen for Sangeet Kalanidhi award 2023 by music academy. ये हैं बॉम्बे जयश्री जिनको ये अवार्ड मिला हुआ है, ठीक है, संगीत कलानिधि पुरस्कार मिला हुआ है। ये बहुत ही फेमस कर्नाटक की गायक और संगीतकार हैं, इनको 2023 के लिए मिला है। कब दिया जाएगा ये पुरस्कार? हालांकि वितरित किया जाएगा 1 और 3 जनवरी 2024 में, अभी अनाउंसमेंट हुआ है। कुछ और भी पुरस्कार अनाउंस किए गए हैं, टीटीके पुरस्कार, संगीत कलाचार्य पुरस्कार वगैरह वगैरह। आगे देखते हैं, हाल ही में किसने एशियाई अंडर सेवनटीन अंडर 16 टेनिस टूर्नामेंट में डबल क्राउन जीता? इसको जीत लिया है दोस्तों रिया सचदेवा ने। इन्होंने अंडर 16 टेनिस टूर्नामेंट में डबल क्राउन और सिंगल दोनों जीत लिया है। यहाँ पर आप देख पाएंगे इनको दो ट्रॉफीज के साथ इन्होंने सिंगल्स भी जीता और डबल्स भी जीत लिया है, ठीक है, एशियन टेनिस में। इन्होंने सेजल बुटाडा के साथ मिलकर के डबल्स जीता, ठीक है, और अकेले सिंगल्स में सिंगल का टूर्नामेंट जीता। और वहीं आराध्या क्षितिज ने लड़कों के खेल में खिताब ये जीता हुआ है। क्लियर, आगे देखते हैं, हाल ही में किस देश के क्रिकेटर और पूर्व कप्तान टिम पेन ने संन्यास की घोषणा की? टिम पेन ये ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान थे, इन्होंने संन्यास की घोषणा कर दी है। क्रिकेट के ये सभी फॉर्मेट से संन्यास ले रहे हैं। यहाँ पर आप आपके सामने आर्टिकल है, former Australian captain Tim Paine announces retirement from first class cricket. अच्छा, आपको याद होगा जब एक बार स्टीव स्मिथ और ये डेविड वार्नर वगैरह फंसे थे बॉल टेम्परिंग के मामले में, तो जब स्टीव स्मिथ को कप्तानी से हटाया गया था उसके बाद जो कप्तान बनाया गया था ना वो यही बंदा था। 2017 की बात है, तो इन्हीं को टिम पेन को बनाया गया था कप्तान, ठीक है, और ये अब रिटायरमेंट की घोषणा कर चुके हैं। इनका डेब्यू हुआ था 2005 में, एक सौ तिरपन फर्स्ट क्लास मैचेस में इन्होंने पार्टिसिपेशन किया ऑस्ट्रेलिया के लिए। 2018 से 21 तक ये टेस्ट तेईस टेस्ट में ऑस्ट्रेलिया टीम की कप्तानी कर चुके हैं, ठीक है, 2018 की बात थी वो, ठीक है। तो ये था टॉप 10 करंट अफेयर का क्वेश्चन आज की वीडियो से। आई होप आपको वीडियो समझ में आई होगी, पसंद आई होगी। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। कल का क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान के 19 जिले बनाए गए थे, इसके बाद वहां पर टोटल जिलों की संख्या 50 हो गई है। बत्तीसवां व्यास सम्मान ये डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी जी को उनके पागल खाना नाम की रचना के लिए दिया गया है। आज आपको क्या बताना है, स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी ये भारत के किस राज्य में है ये आप बता दीजिए। स्टैचू ऑफ यूनिटी बता दीजिएगा, स्टैचू ऑफ इक्वलिटी बता दीजिएगा, ठीक है, स्टैचू ऑफ पीस बता दीजिएगा। बहुत सारी चीजें हैं इससे रिलेटेड आपको बताया गया था, आप इसे लिंक करके बता सकते हैं।
आप कमेंट करोगे तो औरों का भी फायदा हो जाएगा। पीएम मित्र योजना में मेगा पार्क फाइव एफ में फाइव एफ से क्या तात्पर्य है, यानी पांच एफ जो हैं उनका अर्थ आपको बताना है यहाँ पर। चलिए इन सब का आंसर कीजिएगा, इसकी क्विज जाकर के आप mjt App से सॉल्व कर लीजिएगा। शताब्दी बैच है, इस पर अगर आप MJT thirty coupon code use करते हैं थर्टी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। ज्वाइन कीजिए इस बैच को, क्लासेस चल रही हैं और mjt App पर सारी चीज़ें आपको मिलेंगी ही। इस ऐप को डाउनलोड करके रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।